Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं फिर हाजिर हो गई हूँ आपके लिए बहुत सारी यूज़फुल kitchen tips लेकर। आज की हमारी टिप्स बहुत ज़्यादा खास होने वाली हैं, तो प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। कोई ना कोई टिप तो आपको ज़रूर कोई ना कोई पसंद आएगी। तो यहाँ पर मेरी जो फर्स्ट टिप है ना, वो है सब्जी बनाते हैं जब भी हम या फिर खाना बनाते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, इस तरह अपनी सब्जी को बीच बीच में चलाते हैं और जो हमारी चलाने वाली चम्मच होती है उसको हम या तो स्लैब पे रख देते हैं या फिर गैस पे रख देते हैं, जिससे क्या होता है इसके अंदर जो चिकनाई होती है ना, तो वो या तो गैस पे हो जाती है या फिर स्लैब पे हो जाती है। तो इसके लिए आप हमेशा एक प्लेट रखिए जिससे कि इसकी जो चिकनाई है ना वो इसी बर्तन के अंदर रहेगी और आपको स्लैब और काउंटर बार बार क्लीन नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि इनके ऊपर जब चिकनाई जम जाती है ना तो उनको साफ़ करना भी बहुत मुश्किल हो जाता है। और ये वाली प्लेट है, इससे हम बाद में जब हमारी पूरी सब्जी बन जाएगी तो उसको हम अपने कटोरे से ढक सकते हैं। तो इससे हमारा ना तो बर्तन एक्स्ट्रा होगा ना काम एक्स्ट्रा होगा, और साथ ही साथ हमें कुछ काम इस तरीके से करने चाहिए जिससे हमारा टाइम बचे, ना कि एक्स्ट्रा लगे, और मेहनत भी हमारी बचे ना कि एक्स्ट्रा लगे। ठीक है, ये तो हो गई सब्जी से रिलेटेड। दूसरी जो मेरी टिप है वो है रोटियों से रिलेटेड। जैसे हम लोग हमेशा रोटियां बनाते हैं, सुबह शाम दोनों टाइम हमारे यहाँ खाना तो बनता है, सब क्या बनता है, लेकिन जब हम रोटियों को कैसरोल में या हॉट केस में या फिर किसी भी स्टील के डब्बे में रखते हैं तो एक प्रॉब्लम आपने हमेशा देखी होगी कि जिसमें भी हम रखते हैं तो हमारी जो नीचे वाली रोटी होती है और सबसे ऊपर वाली रोटी होती है, वो रोटी बिल्कुल बेकार हो जाती है, क्योंकि उसके ऊपर नीचे पूरे में पानी हो जाता है। और अगर हम कभी कप, कपड़े वगैरह में लपेट कर रखें तो अगर कपड़े को हम ढंग से ना साफ़ करें और कितना भी अच्छे से साफ़ करें, लेकिन उसमें ना एक स्मेल हो जाती है। तो जो पहले दादी नानी टिप्स यूज़ करती थी ना, वो करना चाहिए। तो मैं क्या करती हूँ कि आपको रोटी रखनी है ना, तो जब भी आप रोटी बना रहे हैं तो पहले आप रोटी को हॉट केस जिसमें भी रख रहे हैं पहले उसे अच्छे से पोंछ लीजिए और उसके बाद लीजिए लकड़ी सूखी हुई। देखिए पेड़ पौधे सबके घर में होते हैं और हम उनकी लकड़ियों को बेकार समझकर फेंक देते हैं, लेकिन मेरे साथ क्या है कि मैं तो जितनी भी लकड़ियाँ होती हैं उन्हें धो धो कर साफ़ करके और रख लेती हूँ। पहले के जो टाइम में खाना पीना रखा जाता था ना, रोटी पराठे या जो भी रखा जाता था, तो वो लोग अपने मतलब जिस भी बर्तन में रखती थी, पहले जो स्टील के टिफ़िन वगैरह होते थे उसमें आपने देखा होगा पहले के टाइम में हमेशा लकड़ियाँ डाली जाती थी। इससे ना तो रोटियों में स्मेल आती है, ना ही आपकी रोटी ऊपर नीचे की कभी ख़राब होती है, और जो लकड़ी की स्मेल है ना वो हमेशा अच्छी होती है, वो कभी ख़राब नहीं होती। तो इस तरह से आप तोड़ तोड़ कर गड्डी बनाकर रख लीजिए और इतनी सारी एक दिन में तो यूज़ होती नहीं है। अब आप सिर्फ उसमें तीन से चार लकड़ियाँ डाल दीजिए और इससे क्या होगा कि आपकी जो रोटियाँ हैं ना वो बिल्कुल ख़राब नहीं होगी। और इस टिप के थ्रू ना आपको बहुत अच्छा लगेगा, आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। क्योंकि इस टाइम जो पुराने नुस्खे थे ना वो हमेशा काम आते हैं और वो हमेशा इफ़ेक्टिव थे, इससे हमारी कोई हार्मफुल नहीं होता है। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट टिप है मेरी छोले को लेकर। कई बार क्या होता है हम छोले वगैरह भिगाना भूल जाते हैं, तो देख सकते हैं मेरे छोले में मैंने एलम डाल रखी है, जिसकी वजह से मेरे छोलों में बिल्कुल भी कीड़े वगैरह नहीं लगते हैं। कोई भी चीज़ हो, दाल चावल जो भी राशन की चीज़ें होती हैं उसमें आप इस तरह एलम डाल के रखेंगे ना तो आपके कीड़े नहीं लगेंगे बिल्कुल किसी भी चीज़ में। तो यहाँ पर जब भी हम कभी ऐसा होता है रात में हम छोले भिगाना भूल गए हैं और बच्चों की डिमांड है कि भाई अभी तो हमें छोले भटूरे ही खाने हैं, तो उसके लिए आपके साथ एक बहुत गजब की टिप शेयर करूँगी। इंस्टेंट आप छोले को बॉईल कर सकते हैं बिना गैस जलाए।
वो कैसे, चलिए वो भी देख लेते हैं। पहले आप अच्छे से छोलों को धो लीजिए, जितनी बार भी धोना है ना पहले आप इन्हें अच्छे से धो लीजिए, क्योंकि ये फिर बाद में नहीं धुलेंगे। हम इस टिप से इनको गलाएंगे कि मतलब ये हम इन्हें फिर बाद में नहीं धो सकते, अगर बाद में धोएंगे ना तो फिर ये अच्छे से फूलेंगे नहीं। तो इसलिए पहले आप इन्हें अच्छे से खूब बढ़िया तरीके से रगड़ रगड़ कर इन्हें धो लीजिए, दो चार छः जितनी बार धोना है। उसके बाद आप क्या कीजिए, इन्हें लेकर चलिए अपने कुकर में, डायरेक्ट कुकर में डालिए। और कुकर में डालने के बाद आपने क्या करना है, आपको एक बर्तन में खूब गर्म पानी कर लेना, खूब खौलता हुआ गर्म पानी। खौलता हुआ गर्म पानी करके इन छोलों में पहले तो नमक डाल दीजिए। सोडा वगैरह आपको डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, आपके जो छोले हैं ना वो ऐसे ही भीग जाएंगे। सिर्फ आपको गर्म पानी डालना है इसमें, खूब उबलता हुआ, और नमक डालना है। नमक से क्या होगा कि जब इसके अंदर आप पानी डालेंगे ना तो पानी के साथ जो नमक अंदर चला जाता है छोलों में तो उसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। वरना अगर आप पानी में नमक नहीं डालते हैं ना तो वो छोलों में अंदर तक नमक नहीं जाता है, फिर आप चाहे उन्हें कितना भी पका लीजिए। तो इसमें आपने पानी डाल देना इतना जितना इसकी सब्जी में आप इस्तेमाल करना चाहते हैं, ठीक है। और उसके बाद अच्छे से चलाना बिल्कुल मत भूलिएगा। और ढक्कन लगाकर, और जिस भी बर्तन में आपने थोड़ा सा पानी गर्म किया ना तो उसको थोड़े से चौड़े बर्तन में पलट दीजिए और उसके बाद उसमें अपने इस कुकर को रख दीजिए। अब इस प्रोसेस को आप दो घंटे तक रहने दीजिए। दो घंटे बाद आप इसे चेक करेंगे ना तो आप देखेंगे आपके जो छोले हैं ना वो कम से कम सेवेंटी सेवेंटी फाइव परसेंट अच्छे से कुक हो जाते हैं। उसके बाद आपको सिर्फ एक दो विसल्स लगानी है और आपके के जो छोले हैं वो बनकर तैयार हो जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर करीबन दो घंटे हो गए थे और दो घंटे में ऐसा लग रहा है कि इन छोलों को हमने गैस पर रखकर पकाया है। दो घंटे, क्योंकि नीचे से भी इनको हीट मिल रही थी और अंदर से भी इनको हीट मिल रही थी। तो इस तरीके से ना आपको जब भी कभी ये चीज़ की प्रॉब्लम हो तो आप इस टिप को ट्राई कर सकते हैं। बहुत अच्छे से आपके छोले जो हैं वो बॉयल हो जाते हैं। तो देख सकते हैं खूब अच्छे से फूल गया है हमारा छोला। और तोड़ कर देखिए हल्का सा बस अंदर का जो पार्ट है थोड़ा सा वो कच्चा रह गया है। तो अब बस इसको आप दो तीन विसल्स लगा लीजिए और आपके छोले एंजॉय कीजिए। तो I hope छोटी सी टिप है, आपको ये भी ज़रूर पसंद आई होगी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। मेरी जो नेक्स्ट टिप है वो है भटूरे के आटे को लेकर। भटूरे के आटे में आपने सूजी में मैदा और मतलब सब कुछ डाल के ट्राई किया होगा, लेकिन मैं जिस तरीके से बता रही हूँ ना उस तरीके से आपने नहीं किया होगा। मैंने यहाँ पर क्या किया है, इसमें यहाँ मैंने ली है कम से कम पचहत्तर ग्राम या सौ ग्राम कहें सूजी, और उसको मैंने अच्छे से पानी में भिगो दिया था करीबन आधा घंटा पहले। और उसके बाद आप इसे खूब अच्छे से मथ लीजिए। सूजी हमेशा जब भटूरे बनाए ना तो उन्हें भिगो कर डालनी चाहिए। उससे क्या होता है वो मैं आपको बताऊंगी, वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। कि पहले आप इसमें जो भी चीज़ें डालते हैं ना वो डाल दीजिए, जैसे नमक हो गया, थोड़ा सा सोडा हो गया, थोड़ी सी चीनी हो गई, घी हो गया और साथ ही साथ एक इनो का पाउच हो गया। इतनी सारी चीज़ें आप डालने के बाद अगर फिर भी आटा लगाते हैं ना और अगर आप उसमें सूजी नहीं डालते हैं भीगी हुई, तो आप देखेंगे कि आपके जो भटूरे हैं ना वो स्ट्रेचेबल बहुत कम होते हैं।
और अगर बिना भूजी, गीली हुई सूजी डालेंगे ना, बिल्कुल सूखी हुई सूजी डालेंगे तो उसमें क्या होगा कि वो थोड़ी कुरकुराएगी। उससे ना आपके जो छोले भटूरे हैं, सॉरी भटूरे हैं, वो स्ट्रेचेबल नहीं होते हैं। कुरकुरापन तो आ जाता है, लेकिन स्ट्रेचेबल नहीं होते। और जब आप सूजी को भिगो कर डालेंगे ना, उसके बाद आप इसे अच्छे से मथ कर डालेंगे तो आपके जो हलवाई वाले होते हैं ना, वो भटूरे बनकर तैयार होंगे। तो देखिएगा, मैं आपको कुछ छोटी छोटी सी टिप्स हैं और सिर्फ आटे को लगाने से ही लेकर लास्ट तक बनाने तक मैं पूरी टिप आपके साथ शेयर करूँगी। उसके बाद आप इस आटे को ना नॉर्मली इस तरह लगा कर रख दीजिए और फिर लगा कर रखने के बाद आप इसको खूब अच्छे से पटक पटक कर मथिए, मतलब आटे को मलिए। हाथों से मलने से काम नहीं चलता, खूब ऊंचे से लेकर नीचे तक पटकिए आप इसको, जिससे कि इसकी पूरी फ्लेक्सिबिलिटी हो जाती है आटे में। और उसके बाद जब आप भटूरे बनाएंगे ना, तो आपके भटूरे एकदम गोल गोल फूले फूले और बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार होंगे। तो देख सकते हैं हमने आटे को अब इस तरह से लगाकर रेस्ट करने के लिए छोड़ दिया और अब इसको हम पटक पटक कर इसे बढ़िया तरीके से गूँथ लेंगे, क्योंकि हाथों से हम कितनी भी ताकत लगाएं लेकिन इस तरीके से उनकी मलाई नहीं होती है। तो इस तरह से आप भी करिए और देखिए हमारे जो भटूरे हैं ना, वो एकदम बढ़िया तरीके से बनकर तैयार होंगे। क्योंकि हम अब आपको क्या करना है, जैसे आपका आटा तैयार होगा उसके बाद आप इनकी ना बॉल्स बनाकर उन्हें भी आप कम से कम पंद्रह मिनट के लिए रख दीजिए और फिर भटूरे सेकिए। फिर देखिए आप अपने भटूरों को कितने गजब के भटूरे बनकर तैयार होते हैं। तो हमने बॉल्स बनाकर रख दी थी और अब चलिए आप चाहे तो चकले बेलन से बना लीजिए या फिर अपने हाथों की मदद से बना लीजिए, जैसे मर्जी वैसे बना लीजिए। और यहाँ पर मैंने घी को रख दिया है गरम करने के लिए और उसके बाद अब मैं आपको भटूरा सेक कर दिखाती हूँ। इतना गजब का एकदम हलवाई जैसे भटूरे बनकर तैयार होंगे और खाने में इतने सॉफ्ट कि बस आप अपने मुंह में रखिए और वो तुरंत घुल जाते हैं। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल रबड़ जैसे हो जाएंगे या फिर आपको बिल्कुल मतलब पूड़ी जैसे हो जाएंगे, बिल्कुल नहीं, एकदम परफेक्ट हलवाई वाले भटूरे बनकर तैयार होंगे और एकदम गोल गोल सारे फूलेंगे, एक भी ऐसा नहीं है जो फूलेगा नहीं। तो इस टिप से आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको और आपके बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाले हैं। तो देख सकते हैं एकदम गुब्बारे जैसा हमारा भटूरा सिककर तैयार हो गया है। तो I hope छोटी छोटी सी टिप्स आपके साथ शेयर की हैं, सभी टिप्स आपको ज़रूर पसंद आई होंगी। पसंद आई हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी सबसे ज़्यादा कौन सी टिप अच्छी लगी है। साथ ही साथ ये भी बताइएगा कि आप मेरी वीडियो किस गाँव या किस शहर से देख रहे हैं, ताकि मैं आपको thanks कर सकूँ। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। मेरी जो नेक्स्ट टिप है वो है नेप्थलीन बॉल को लेकर। नेप्थलीन बॉल हम लोग अपने बाथरूम में, कपड़ों में, हर चीज़ में यूज़ करते हैं। लेकिन क्या आपने ये चीज़ देखी, नोटिस किया कि जैसे हम अपने कपड़ों वगैरह में नेप्थलीन बॉल डाल देते हैं या फिर बक्सों में डाल देते हैं, जैसे हमारे बिस्तर वगैरह होते हैं, कंबल वगैरह होते हैं, तो उनमें ना एक बहुत स्ट्रॉन्ग स्मेल हो जाती है, जो कि जब हम उन्हें इस्तेमाल करते हैं कपड़ों को या फिर बिस्तर को, तो बहुत ज़्यादा मतलब ख़राब लगती है, उनको मुँह नहीं ढका जाता या फिर वो चीज़ पहनी नहीं जाती है।
तो नेप्थलीन बॉल इस्तेमाल करना तो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कपड़ों में बैड स्मेल आ जाती है, साथ ही साथ कीड़े भी लग जाते हैं। तो लेकिन आप कुछ टिप्स और ट्रिक्स के थ्रू करिए ना, जिससे कि आपका काम भी आसान हो जाए और इनकी स्ट्रॉन्ग जो स्मेल है वो खुशबू में बदल जाए। तो आप जब भी बॉल वगैरह को इस्तेमाल कर रहे हैं तो उनमें थोड़ा थोड़ा जो भी फ्रेगनेंस आपको अच्छी लगती है उस पाउडर का इस्तेमाल कीजिए, ठीक है। और उसके बाद इस तरह से या तो कॉटन के कपड़े में बांध दीजिए या फिर इस तरह के फॉइल पेपर ले लीजिए। तो मैंने यहाँ पर फॉइल पेपर लिया है। तो और इसका साथ ही साथ ना आप अपने टॉयलेट में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे ओडोनिल वगैरह ख़त्म हो गया है या फिर किसी किसी को ओडोनिल की स्मेल जो होती है ना वो पसंद नहीं होती है, तो उस टाइम पर आप इस टिप का इस्तेमाल कर सकते हैं और इसे अपने टॉयलेट में, बाथरूम में कहीं पर भी रख दीजिए, बहुत अच्छी खुशबू आएगी। बस छोटे छोटे से होल्स कर दीजिए। तो आई होप छोटी छोटी सी टिप्स हैं, आपको सभी टिप्स पसंद आई होंगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ मुझे कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा कि आपको मेरी सबसे ज़्यादा कौन सी टिप अच्छी लगी है। तो चलिए ऐसी अमेजिंग टिप्स और ट्रिक्स के साथ मैं मिलूंगी आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।